नमस्कार मित्रों, वेलकम टू studynews. आज हम लोग महात्मा बुद्ध के सेकंड पार्ट के बारे में बात करेंगे। इसमें बौद्ध धर्म के बारे में बात करेंगे। पहले पार्ट में मैंने आपको बुद्ध जी के जीवन के बारे में, उनके बर्थ, उनके बर्थ प्लेस, उनको ज्ञान की प्राप्ति कैसे हुई, उन्होंने ज्ञान का प्रकाश कैसे बांटा, सारनाथ में कैसे उपदेश दिया और उनके मृत्यु तक हम लोग बात कर चुके थे। अब इस वीडियो में और भी बुद्ध के बारे में जानेंगे कि इनके धर्म का प्रचार कैसे हुआ, इनकी शिक्षाएं किस प्रकार से दी गईं। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो महात्मा बुद्ध ने 35 वर्ष की अवस्था में ज्ञान की प्राप्ति के बाद लोगों के भले के लिए अपने विचारों का प्रचार प्रसार किया और अंतिम समय तक ये इसीलिए काम करते रहे। तो ये याद रखना कि बु-, महात्मा बुद्ध जी को 35 वर्ष की आयु में ही ज्ञान प्राप्त हो गया था, ठीक है। फिर सारनाथ के ऋषिपत्तन बगीचे में धर्मचक्र प्रवर्तन नाम के अपना सबसे पहला उपदेश दिया था। तो पहले उपदेश को ये धर्मचक्र प्रवर्तन कहा गया। इन्होंने जो अपना बौद्ध धर्म का प्रचार किया, उपदेश दिया, सारनाथ में दिया, ये पॉइंट है, और इसे धर्मचक्र प्रवर्तन कहा गया, ये एक पॉइंट है, ठीक है। फिर इस उपदेश में चार आर्य सत्य शामिल थे जो उनके संपूर्ण दर्शन का आधार रहा है। ये चार आर्य सत्य क्या-क्या थे ये मैं बताऊंगा। ये इनके संपूर्ण दर्शन का आधार रहा है। बुद्ध ने अपने प्रथम आर्य सत्य में, अब पहला आर्य सत्य क्या है, पहले आर्य सत्य में सर्वम दुखम की बात की है, जिसका अर्थ होता है कि दुनिया में दुखी दुख है। महात्मा बुद्ध ने यह भी कहा है कि इस दुनिया में कोई भी ऐसी वस्तु नहीं है जिसका कोई ना कोई कारण ना हो। उनके हिसाब से हर कोई वस्तु जो भी इस दुनिया में एग्जिस्ट करती है ना, उसका कोई ना कोई कारण जरूर होता है। महात्मा बुद्ध ने दुख के कारण का विश्लेषण अपने द्वितीय आर्य सत्य में किया है, उसे प्रतीत्य समुत्पाद कहा जाता है। उनके द्वितीय आर्य सत्य को प्रतीत्य समुत्पाद कहा जाता है, ये याद रखना। इसमें कहा गया है कि यदि दुख को एक कार्य मान लिया जाए, जो दुख है उसको अगर एक कार्य मान लिया जाए तो इसका कोई ना कोई कारण जरूर होगा कि दुख क्यों है, दुख का कारण जरूर होगा। तो बुद्ध ने दुख के 12 कारण बताए हैं, ये इंपॉर्टेंट है। अब इसमें देखो 12 में अविद्या मतलब कि विद्या का ना होना, संस्कार, विज्ञान, नाम रूप। नाम रूप का मतलब होता है मेंटल physical existence. षडायतन यानी Six Sense कहा जाता है, जो Six Sense कहते हैं ना हम लोग कि Six Sense organ काम नहीं कर रहे। स्पर्श, सेंसुअल impression, वेदना, तृष्णा, उपादान, भव, जाति और जरा मरण। जरा मरण का मतलब होता है डीके या डेथ जिसे कहते हैं। इस प्रकार के दुखों की बात की है उन्होंने।
अब यहाँ पे संपूर्ण दर्शन का आधार आप देख ही रहे हैं कि चार क्या है। मैंने बताया था कि दुख है, दुख का कारण है, दुख के कारण को रोका जा सकता है और दुख को रोकने के उपाय होते हैं। अब इन चारों के ये पॉइंट्स याद रखना कि दुख का कारण है को बोलते हैं प्रतीत्य समुत्पाद, दुख को रोका जा सकता है जिसको निर्वाण कहते हैं, और दुख को रोकने के उपाय को अष्टांगिक मार्ग कहा जाता है। ये पॉइंट्स याद जरूर रखना। अब आते हैं तीसरे आर्य सत्य पे। तीसरे आर्य सत्य में बुद्ध ने कहा है कि दुख को रोका जा सकता है, और चौथे आर्य सत्य में इन दुखों को रोकने का उपाय बताया है जिसे अष्टांगिक मार्ग कहते हैं। मैंने बताया ही कि अष्टांगिक मार्ग कहा जाता है जो दुख को रोकने के उपाय हैं। अब ये अष्टांगिक मार्ग कौन-कौन से हैं, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देखिए, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक समृद्धि और सम्यक समाधि। ये इंपॉर्टेंट है, इसे जरूर याद कर लेना। अब इसे चक्र के रूप में यहाँ पे आप देख सकते हो, एक एक पे एक एक पॉइंट रखे हुए हैं। इसमें पहले तीन मार्ग को प्रज्ञा, इसके बाद के तीन को शील और अंतिम दो को समाधि कहकर पुकारा गया है। अब ये जो आठ है, आठ में से ये जो तीन पहले हैं, दृष्टि, संकल्प और वाणी, इन तीनों को प्रज्ञा कहा गया है। फिर कर्मांत, आजीव और व्यायाम, इन तीनों को शील और स्मृति और समाधि को, इनको समाधि कहकर बुलाया गया है। ठीक है, इस प्रकार बौद्ध धर्म में त्रिरत्न की बात भी की गई है। इन्हीं तीन, तीनों को त्रिरत्न कहा जाता है, प्रज्ञा, शील और समाधि। ये इंपॉर्टेंट है, इनको त्रिरत्न कहा गया है। अब इसमें आठ अष्टांगिक मार्ग हैं, यही सब पूछता है एग्जाम में, आपको ये चीज़ याद रखनी चाहिए। और इसके अलावा एक अन्य त्रिरत्न है जिसे बुद्धम, संघम और धम्मम कहा जाता है। ये खूब आपको याद होगा कि बुद्धम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि और धम्मम शरणम गच्छामि बोलते हैं ना, तो वही तीन। तो इसे कहा जाता है बुद्धम, संघम और धम्मम। इनको ये, इनके अलावा ये तीन रत्न है। अब बात करते हैं बौद्ध धर्म के विकास के बारे में। बौद्ध धर्म के विकास के बारे में बात करें तो महात्मा बुद्ध एक यथार्थवादी समाज सुधारक थे। यथार्थ का मतलब आप जानते हैं, जो इस दुनिया में जैसे एग्जैक्ट करती है बिल्कुल वैसे ही दिखा देना, समझ लेना कि इस दुनिया में क्या चल रहा है, क्यों दुख है। तो इस प्रकार के वो समाज सुधारक थे। उन्होंने ईश्वर को नहीं माना, क्योंकि उनका ये मानना था कि ईश्वर को यदि इस संसार का रचयिता माना जाए तो उसे दुख को भी उत्पन्न करने वाला मानना होगा। उन्होंने ईश्वर के स्थान पर मानव प्रतिष्ठा पर ज़्यादा बल दिया था। बौद्ध धर्म में पुनर्जन्म की मान्यता है और इसमें कारण, कर्म, फल के सिद्धांत को भी स्वीकारा गया है। ये याद रखना कि पुनर्जन्म की मान्यता हिंदू धर्म में भी है और बौद्ध धर्म में भी है। तो इसमें कारण, कर्म और फल, इन तीनों के सिद्धांत को भी स्वीकारा गया था, ठीक है। बुद्ध ने अपने जीवन काल में जिन विचारों का प्रचार प्रसार और बौद्ध संघ के नियमों का निर्धारण किया, उसे लिखित रूप देने का कोई प्रयास नहीं किया था। यह याद रखना है कि उन्होंने कोई इसे डॉक्यूमेंट्री बनाने का कोई प्रयास नहीं किया गया। इसलिए चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में उन्हें, उनके महानिर्वाण के बाद चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में उनकी मृत्यु हो गई थी, जिसे महापरिनिर्वाण कहते हैं। ये याद रखना कि उनके मृत्यु को महापरिनिर्वाण कहा जाता है। इसके बाद उनके प्रिय शिष्यों ने बुद्ध के उपदेश को और बौद्ध संघ के नियमों के निर्धारण के लिए राजगृह के सप्तपर्णी गुफा में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में ही पहली bauddh sangiti का आयोजन किया था। और फिर इनकी डॉक्यूमेंट्री, जो इनके तथ्य थे, जो इन्होंने कहा, जो इनके उपदेश थे, उसको लिखित रूप देने की प्रयास किए गए और लिखित रूप दिया गया, ठीक है ना। बुद्ध जी ने कोई चीज़ नहीं लिखी थी, ये याद रखना। अच्छा, अब ये सब चीज़ें पॉइंट वाली हैं, इनको ज़रूर याद रखना कि पहली जो bauddh sangiti हुई थी ये राजगृह के सप्तपर्णी गुफा में हुई थी, ये याद कर लेना। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी, ये याद कर लेना। बुद्ध जी की मृत्यु के जस्ट बाद, मतलब बुद्ध जी के महापरिनिर्वाण के जस्ट बाद इसका आयोजन किया गया था। अच्छा, इसका आयोजन अजात शत्रु के शासन काल में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता महाकश्यप ने की थी, ठीक है, ये याद करें। फिर बुद्ध के प्रिय शिष्य आनंद ने बुद्ध के उपदेशों का पाठ किया था, जिसका संकलन सुत्त पिटक में किया गया। मैंने बताया ना कि इसको फिर लिखित रूप दिया गया। तो सुत्त पिटक आप जानते ही होंगे कि बुद्ध जी का मतलब बौद्ध धर्म का एक अच्छा ग्रंथ है। तो सुत्त पिटक में उपदेशों का पाठ किया गया और संकलन किया गया आनंद के द्वारा। और दूसरे शिष्य उपाली ने बौद्ध संघ के नियमों का पाठ किया, जिसका संकलन विनय पिटक में किया गया, ठीक है, ये एक पॉइंट है। और त्रिपिटक में इन दोनों पिटकों का संकलन मिलता है। अब कौन कौन से पिटक हो गए? सुत्त पिटक, जिसका पाठ किसने किया था? आनंद ने। दूसरे शिष्य उपाली ने कौन सा किया? विनय पिटक। और इन दोनों का संकलन जो है, इन दोनों को जोड़ दिया जाए, संकलन मिलता है त्रिपिटक में, ठीक है। अब आ जाते हैं, इस bauddh sangiti में लगभग 500 भिक्षुओं ने भाग लिया था, इसलिए इस संगीति को पंचसातिका कहा जाता है। पंचसातिका का मतलब 500 होता है। तो इस bauddh sangiti में 500 बौद्ध भिक्षुओं ने भाग लिया होगा, क्योंकि ये पहली प्रथम bauddh sangiti भी थी, ठीक है ना, तो ये भी याद कर सकते। अब आ जाइए द्वितीय bauddh sangiti पे। तो द्वितीय bauddh sangiti जो है, प्रथम, प्रथम bauddh sangiti के बाद बौद्ध धर्म का विकास और भी तेज गति से हुआ और इसमें कुछ विवाद भी उभरने लगे। देखिए, जहाँ पे किसी भी धर्म का विकास होगा, जहाँ नियम बनाए जाएंगे, वहाँ पे विवाद तो होना तय है।
तो फिर द्वितीय bauddh sangiti भी हुई। महात्मा बुद्ध की मृत्यु के सौ वर्षों के बाद हुई, तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व लगभग में। शिशुनाग वंश के शासक कालाशोक के समय में वैशाली में बालुकाराम विहार में किया गया, बालुकाराम विहार। अब देखिए, ये याद रखना कि पहले हर्यक वंश आया था, हर्यक वंश के थे अजातशत्रु, ठीक है, उन्होंने प्रथम bauddh sangiti करवाई और फिर शिशुनाग वंश के शासक थे कालाशोक, इन्होंने द्वितीय bauddh sangiti करवाई थी। और करवाई कहाँ? वैशाली में, बालुकाराम विहार में करवाई और तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में करवाई। ये इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद कर लो। इसके अध्यक्ष सर्वकामी या साब कमीर थे। इस संगीति में बौद्ध धर्म पहली बार दो दलों में बट गया। मैंने बोला ही था कि कोई ना कोई विवाद उत्पन्न होता है। अब इसमें दो दलों में बटे यहाँ पे द्वितीय bauddh sangiti के दौरान। एक था स्थविरवाद, जिसे थेरवाद भी कहते हैं, दूसरा है महासांघिक, जिसे आचार्यवाद भी कहा जाता है। अब इन दोनों में क्या हुआ था ना, अब देखिए अंतर ये है कि जो स्थिरवाद है, स्थविरवाद जिसे थेरवाद भी कहते हैं, बौद्ध धर्म का सबसे प्राचीन और सबसे प्रामाणिक संप्रदाय माना जाता है, जिसके प्रवर्तक महाकच्चायन थे। ये संप्रदाय वास्तव में बौद्ध धर्म के परंपरागत मान्यताओं पर ही चलता था, ठीक है। ये परंपरागत था, मतलब जो पहला वाला था ये वही है, ये पाली भाषा का ही यूज करते थे, ठीक है ना। और जो महासांघिक यानी आचार्यवाद था, इसका उदय जो है पूर्वी गुट के कारण हुआ था। पूर्वी गुट ने मेनली इसको किया था। इसका प्रमुख केंद्र वैशाली और मगध में था। वैशाली में करवाए थे और वहीं पे आके ये गुट में बदल गए, मतलब अलग हो गए, तो वैशाली में इनका जो प्रमुख केंद्र था, ठीक है। और अमरा अमरावती और नागार्जुन कोंडा में भी इनका केंद्र बन गया। अब देखिए इन दोनों में मेन डिफरेंस क्या है, ये मेन पॉइंट याद रखना कि स्थविरवाद और आचार्यवाद में मेन डिफरेंस क्या है। तो मेन डिफरेंस ये है कि जो स्थविरवाद था, ये इन लोगों के हिसाब से जो बौद्ध धर्म है या जो बुद्ध जी थे वो इसी लोक के थे, मतलब वो पृथ्वी के ही थे, वो एक मानव थे इन लोगों के हिसाब से। लेकिन जो महासांघिक थे, आचार्यवाद के लोग थे, वो उन्हें लोकोत्तर मानव मानते थे, मतलब कि वो भगवान के हिसाब के थे, वो इस धरती पे पैदा नहीं हुए थे, वो मतलब कह सकते हो कि एक अलग ही दुनिया में पैदा हुए थे और उन्होंने उसी तरीके से उन्हें स्वीकारा था। तो ये समझ लेना कि उनके हिसाब से, आचार्यवाद वाले लोगों के हिसाब से वो भगवान की तरह थे, वो उन्हें भगवान समझते थे। लेकिन स्थविरवाद के लोग इन्हें इसी लोक का यानी इंसानी रूप में ही समझते थे कि एक बड़े ही प्रतिष्ठित थे जिन्होंने इस धर्म को चलाया, लेकिन वो इसी लोक के थे और वो उन्हें अलौकिक मानते थे, ठीक है।
अब आ जाते हैं तृतीय संगीति पे। सम्राट अशोक, अब इसे, इन्हें तो कौन नहीं जानता है। सम्राट अशोक के शासनकाल में पाटलिपुत्र के अशोकाराम विहार में। अच्छा, इससे पहले कौन सा विहार था द्वितीय संगीति का? बालुकाराम विहार, जो वैशाली में था, इसमें कंफ्यूज मत होना। और तृतीय संगीति अशोकाराम विहार में मोगलीपुत्त तिस्स की अध्यक्षता में दो सौ इक्यावन, कहीं कहीं दो सौ तैंतीस भी मिलता है, दो सौ तिरपन भी मिलता है, सॉरी, लेकिन हम दो सौ इक्यावन मान के चलेंगे कि दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में आयोजन किया गया था, ठीक है। अब ये पॉइंट इसमें क्या क्या है कि सम्राट अशोक की अध्यक्षता, सॉरी, सम्राट अशोक के शासनकाल में तृतीय संगीति करवाई गई। कहाँ करवाई गई? पाटलिपुत्र में, और पाटलिपुत्र के अशोकाराम विहार में। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? मोगालीपुत्त तिस्स ने। और ये दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में इसका आयोजन किया गया था। ये इतने पॉइंट यहाँ से आ सकते हैं और इन्हें याद कर लेना। अशोक कलिंग युद्ध के बाद बौद्ध धर्म का एक सच्चा उपासक बना था। कलिंग युद्ध तो पता ही है, बचपन से सुना होगा कि कलिंग युद्ध में बहुत ज़्यादा मारकाट हुई थी। उसके बाद अशोक जो है उदास हो गए थे और उनका हृदय बदल गया कि नहीं, ये खून खराबा नहीं होना चाहिए। तो उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और अशोक को मतलब अशोक ने इतना बौद्ध धर्म का इतने अच्छे से प्रचार प्रसार करवाया था कि अशोक को दूसरा बुद्ध भी कहा जाने लगा। ये इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी पूछता है, आप इसे भी याद कर लें। अशोक को दूसरा बुद्ध कहकर पुकारा जाता है, ये पॉइंट है। अशोक कभी नहीं चाहते थे कि बौद्ध धर्म में किसी तरीके की कोई मतभेद उत्पन्न हो। अशोक जी ने देखा, <laughs> समझे होंगे कि द्वितीय बौद्ध संगीति में मतभेद हो गए थे, इसलिए वो नहीं चाहते थे कि दोबारा कोई मतभेद हो। इसलिए अपने सांची और सारनाथ के अभिलेख में संघ में मतभेद डालने वाले भिक्षु और भिक्षुणियों को कड़ी हिदायत भी दी थी। कौन से अभिलेख में? सांची और सारनाथ के अभिलेख में, ठीक है। वो अभिलेख लिखवाते थे स्तंभों पे, याद ही होगा। तो उन्होंने अपने अभिलेख में इस बात को पॉइंट आउट किया था कि जो भिक्षु और भिक्षुणी मतभेद करते हैं संघ में, उनकी, उनको कड़ी हिदायत दी थी। और तीसरी संगीति के बाद में अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए विभिन्न प्रचारक दलों को कई कई क्षेत्र में भेजा था। इन्होंने कई काफ़ी प्रचार किए थे। अब यहाँ पर देखिए, ये मैंने लिखा है प्रचारक हैं और प्रचार स्थल है। महेंद्र और संघमित्रा, ये दोनों इनके बेटे बेटियां थी, महेंद्र और संघमित्रा। ये दोनों श्रीलंका गए थे प्रचार करने। अशोक और इनकी एक पुत्री और थी चारुमती, जो नेपाल गए थे। या संघमित्रा का मुझे पता नहीं है, संघमित्रा का पता नहीं है, आप पता करिएगा कि संघमित्रा इनकी बेटी थी कि नहीं। तो महेंद्र और संघमित्रा श्रीलंका गए थे, अशोक खुद और इनकी पुत्री चारुमती नेपाल गए थे, मंझिम हिमालय में गए थे, महाधर्म रक्षित महाराष्ट्र, महारक्षित यवन क्षेत्र, यवन क्षेत्र आप समझ रहे होंगे ग्रीक की तरफ, रक्षित बनवासी, सोन व उत्तरा सुवर्ण भूमि गए थे और महादेव मैसूर गए थे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद कर लें।
अच्छा, यहाँ पे एक पॉइंट याद रखना कि अशोक जी ने बौद्ध धर्म को अपनाया था, बौद्ध धर्म का इतना प्रचार करवाया था, तो श्योर सी बात है कि बौद्ध धर्म को अपना भी लिया था, इसीलिए उन्हें दूसरा बुद्ध कहा जाता है। लेकिन दूसरा बुद्ध कहने का कारण ये नहीं था कि उन्होंने बौद्ध धर्म अपनाया था, बौद्ध धर्म तो बहुत लोग अपना रहे थे। बौद्ध धर्म अपनाया था प्लस प्रचार प्रसार में काफ़ी, जिसे कहते हैं ग्लोरीफाई किया था, कई देशों तक लेकर गए थे, काफ़ी बढ़ाया था बौद्ध धर्म के प्रचार को, इसलिए उन्हें दूसरा बुद्ध कहा जाता है। ठीक है, और आपने देखा है कि इनके प्रचारक दूसरे दूसरे देश गए थे और यहीं से पहली बार बौद्ध धर्म का अंतर्राष्ट्रीयकरण भी हुआ था, इसे भी आप याद करेंगे। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीयकरण अगर पूछेगा कि पहली बार किसके शासनकाल में हुआ था या किसने करवाया था, तो अशोक जी ने करवाया था, सम्राट अशोक। ठीक, अब आते हैं चतुर्थ संगीति पे। अशोक के प्रचार प्रसार की वजह से ही बौद्ध धर्म कनिष्क के साम्राज्य गांधार और मध्य एशिया के क्षेत्र तक फैल गया था। हिमालय में भाई गए ही थे और मध्य एशिया उधर ग्रीक साइड गए ही थे। और तब चतुर्थ संगीति कनिष्क शासनकाल में कश्मीर के कुंडलवन में किया गया था। इस संगीति के अध्यक्ष वसुमित्र और उपाध्यक्ष अश्वघोष थे। कनिष्क को बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार करवाने के कारण इन्हें दूसरा अशोक कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पॉइंट है, ये सब पॉइंट याद करने वाली चीज़ है कि चौथा बौद्ध संगीति कहाँ हुआ, ये याद रखना कि कश्मीर के कुंडलवन में हुआ। किसके शासनकाल में हुआ? कनिष्क के शासनकाल में हुआ। और अध्यक्षता कौन कर रहा था? वसुमित्र। और उपाध्यक्ष कौन थे? अशोक घोष थे। ठीक है, और कनिष्क को बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करवाने के लिए तो इनको दूसरा अशोक कहा गया। अशोक जी को दूसरा बुद्ध कहा गया था और कनिष्क को दूसरा अशोक कहा गया, क्योंकि इन्होंने भी खूब प्रचार प्रसार करवाया था। ये संगीति प्रथम ईस्वी में हुई थी, ये याद रखना, और सम्राट कनिष्क के शासनकाल में हुई थी। ठीक है, अच्छा, इस संगीति में बौद्ध धर्म फिर दो शाखाओं में बट गया, hinyaan और mahayaan. अच्छा, यही दोनों इंपॉर्टेंट है, इसी के बारे में पूछता है। इससे पहले जो मैंने आपको बताया था कि थेरवाद और आचार्यवाद, इसके बारे में कमी पूछता है, लेकिन वहाँ भी दो भागों में बट गया था, दो शाखाओं में, और यहाँ भी दो शाखाओं में बट गया, hinyaan और mahayaan शाखा में। और ये किसके शासनकाल में जब हुई थी? चतुर्थ बौद्ध संगीति कनिष्क के शासनकाल में ये बटे। अशोक के समय बट नहीं पाए क्योंकि उन्होंने तो आप जानते ही उन्होंने एकजुट करने के लिए सारे प्रयास कर लिए थे, इसलिए वहाँ पे तो नहीं बटे। लेकिन ये चतुर्थ वाले में बट गए, hinyaan और mahayaan. अब इसमें अंतर क्या है मैं आपको ये बताता हूँ। जो hinyaan के लोग होते थे इन्हें श्रावणक यान भी कहा जाता था। श्रावणक का मतलब ये होता था कि जो जीवन के क्लेश से त्रस्त हो चुका है और जिसे निर्वाण की आवश्यकता है या निर्वाण की ओर चल पड़ा है। ठीक है, तो जो hinyaan के लोग होते थे ना, ये महात्मा बुद्ध के मूल सिद्धांतों पे ही बल देते थे। जो महात्मा बुद्ध बोल के गए हैं उसी को लेकर चलना है। लेकिन जो mahayaan वाले लोग थे, ये परिस्थिति के हिसाब से, मतलब कि जो परिस्थितियाँ बाद में बदल जाती हैं, समय बदल जाता है, उस हिसाब से अपने सिद्धांतों में परिवर्तन के लिए पक्षधर थे कि इसमें परिवर्तन किया जा सकता है। अब जैसे कि हिंदू धर्म में भी कई कुरीतियाँ थी, कई सारे ऐसे आडंबर चल रहे थे जैसे सती प्रथा, पर्दा प्रथा, इन सब का अंत किया गया, हम लोग परिवर्तनशील बने, परिवर्तन किया। तो इस प्रकार ही इसमें भी था कि hinyaan जो है परिवर्तन नहीं चाहता था, वो चाहता था कि जैसे बौद्ध धर्म या बुद्ध जी ने जैसा बोला है वैसा ही करेंगे, लेकिन महायान परिवर्तन में विश्वास रखता था। अच्छा, hinyaan के लोग एक और चीज़ समझते थे कि उनका मानना ये था कि एक व्यक्ति अपने प्रयासों से सिर्फ अपना मोक्ष प्राप्त कर सकता है, मतलब खुद को मोक्ष की प्राप्ति दे सकता है, किसी और का नहीं कर सकता। ये hinyaan के लोग समझते थे, तो इसीलिए इसे छोटी सवारी कहते थे। लेकिन इसके अलग ही महायान के लोग बोधिसत्व पे विश्वास करते थे कि उनका मानना ये था कि व्यक्ति स्वयं तो अपना मोक्ष प्राप्त कर ही सकता है, साथ में दूसरों को भी मोक्ष की प्राप्ति में सहायता कर सकता है, ठीक है ना। इसलिए महायान के लोगों को विशाल सवारी का कहा गया। तो ये भी पॉइंट है। आखिरी में मैं आपको कुछ पॉइंट मेन मेन जगह के बारे में बोल देता हूँ, बता देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो कि भगवान बुद्ध के पांच मुख्य तीर्थ मुख्य स्थान माने जाते हैं, तीर्थ स्थल। लुम्बिनी जहाँ पे भगवान बुद्ध जी का जन्म हुआ, बौद्ध गया जहाँ पे बुद्ध जी को ज्ञान की प्राप्ति हुई, सारनाथ जहाँ पे उन्होंने पहला दिव्य ज्ञान दिया, लोगों को एनलाइनमेंट किया, लोगों को उपदेश दिया, जिसे महाधर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है। फिर कुशीनगर जहाँ पे बुद्ध जी का महापरिनिर्वाण हुआ, महापरिनिर्वाण का मतलब होता है जहाँ पे उनका देहांत हुआ, स्वर्गवास हुआ। फिर दीक्षा भूमि यानी नागपुर, जहाँ भारत में बौद्ध धर्म का पुनरुत्थान हुआ, पुनरुत्थान का मतलब फिर से उसका उदय हुआ, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप कुछ चीज़ें ज़रूर याद कर पाएंगे। इन दो वीडियो, फर्स्ट पार्ट भी इसका है और ये सेकंड पार्ट है। अगर आप ये दोनों ही वीडियो देख लेते हैं आपको काफ़ी जानकारी बौद्ध धर्म के बारे में पता चल जाएगी। और मैंने लगभग सारे पॉइंट ऑफ व्यू इसमें कवर कर लिए हैं, जितने भी पॉइंट है, जितने भी एग्ज़ाम रिलेटेड पॉइंट है वो सारे कवर किए हैं दोनों में ही। पहले में आपको बुद्ध जी के जन्म से लेके महापरिनिर्वाण तक, और इसमें bauddh sangitiyo ke baare me, बौद्ध धर्म कैसे आगे बढ़ा, कहाँ कहाँ बटे और किस किस राजा ने इसका पक्ष रखा, इसके बारे में मैंने बहुत विस्तार में बताया है। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आएंगे। So please like, subscribe and comment. Thank you.